हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है भी के इस वीडियो में अभी के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के 6 लाग सिक्षकों को लगे जटके की और जो भी सिक्षक अपने ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए भी इंतजार में थे उन सभी का ट्रांसफर पोस्टिंग की परकिरिया में अभी काफी देर होने वाला है और इसको ले करके ऑफिसियल खबर भी निकल करके आ चुका है तो चलिए चलते हम लोग अगले स्लाइट पर और आप लोग को दिखाते हैं तो यह आप लोग जो देख रहे हैं सिक्षको के अस्थानांतरन में अभी देर पटना हिंदुस्तान ब्यूरो सिक्षकों के अस्थानांतरन पदस्थापन के साथ थी अनुकंपा पर न्युक्ति की नीती बनाने को ले करके दो जुलाई दोहजार चौबिस को सिक्षा विभाग ने कमीटी गठित की थी कमीटी गठन को ले करके जारी पत्र में कहा गया था कि 15 दिनों में यह अपनी रिपोर्ट देगी जिसके अधार पर विभाग ने लेगा धाई महीने बाद भी कमीटी की रिपोर्ट को अंतिम रूप नहीं दिया जा सका है इससे साफ है कि सिक्षकों के अस्थानांतरन और अनुकंपा पर म सिक्षा के निदेशक सदस्य हैं यह दोनों निदेशक भी अब नए आ गए हैं कमीटी की कई बार बैठक हो चुकी है इसमें उक्त दोनों मामलों को लेकर नीती का एक प्रारूप तयार कर लिया गया है अभी संसोधन पर मंधन चल रहा है यही वज़ा है कि अभी तक कमीट सिक्षा मंत्री सुनिल कुमार ने गोसना की थी कि सिक्षकों के अस्थान अंतरन के लिए उदार नीती तयार की जा रही है इस संबन्द में विभागिये पताधिकारी बताते हैं कि एक बार नए सिरेसे अस्थान अंतरक नीती को अंतिर और देने पर तेजी से कारभाई सु क्रिती ली जाएगी इसके बाद ही नीती के आधार पर सिक्षकों का पदस्थापन और रस्थान अंतरन होगा साथ ही अनुकंपा पर मिरित सिक्षकों के निक्ति का रास्था भी साफ होगा तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं इसका मुख्य हेड्लाइन क्या है धाई महीन पर नहीं पहुंच सकी नीती वनाने वाली कमेटी 15 दिनों में ही कमेटी को रिपोर्ट सोपने का मिला था टास्क तो अब यहां पर बात आती है बिहार में सक्षमता पास सिक्षकों की जिनकी कॉंसलिंग की परकिरिया अगर बात करेगा तो पर्थम चलन उसका पूरा हो और लगभग 35,000 सिक्षक ऐसे थे जिन्होंने अपना कॉंसलिंग नहीं करवाया और उतना ही आसपस ऐसे सिक्षक है जिनका यहां पर डाउट फूल या फिर यूं कहले कि उनमें कहीं कहीं कोई न कोई गरबरी देखने को मिला तो उसको यहां पर ध्यान में रखके जितने सिक्षक जिनका कॉंसलिंग में किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं है उन सभी का जो है यहां पर वी अपने पदस्थापन को लेकर के वेट कर रहे हैं वहीं अगर बात करेगा अन्य सिक्षकों की जिसमें BPSC सिक्षक नियोजिस सिक्षक और पुराने सिक्षक जो की अपने ट्रांसफर को लेकर के यहां पर इंतजार में हैं उन सभी को उन सभी का जो इंतजार है वो अभी और लंबा होता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि जब तक कमीटी रिपोर्ट नहीं बनाएगी तब तक यहां पर सिक्षकों का पदस्थापन और अस्थान अंतरन नहीं हो पाएगा वहीं अगर बात करिएगा तो दो जुलाई को जो कमीटी बनी थे उस पर यहां पर उनको कहा गया था कि 15 दिन के भीतर ही उनको एक निरनाय लेना है पर अभी धाई महीने बीट जाने के बाद भी यहां निरनाय नहीं हो सका है कि सिक्षकों का जो यहां जो यहां पर आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वापून ख़बर था जिसको मैंने आप लोगों के बीच सेयर किया हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है भी के इस वीडियो में अभी के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के 6 लाग सि इंतजार में थे उन सभी का ट्रांसपर पोस्टिंग की परकिरिया में अभी काफी देर होने वाला है और इसको लेकर के ऑफिसियल खबर भी निकल करके आ चुका है तो चलिए चलते हम लोग अगले स्लाइट पर और आप लोग को दिखाते हैं तो यह आप लोग जो देख अभी देर पटना हिंदुस्तान ब्यूरो सिक्षकों के अस्थानांतरन पदस्थापन के साथ अनुकंपा पन्युकति की निती बनाने को लेकर के 2 जुलाई 24 को सिक्षा विभाग ने कमिटी गठित कि थी कमिटी गठन को लेकर के जारी पत्र में कहा गया था कि 15 दिनों में यह अपनी रिपोर्ट देगी जिसके आधार पर विभाग निरने लेगा धाई महीने बाद भी कमीटी की रिपोर्ट को अंतिम रूप नहीं दिया जा सका है इससे साफ है कि सिक्षकों के अस्थानांतरन और अनुकंपा पर मिल्ट सिक्षकों के आस्रितों की न्युक्ति में अभी देरी होगी विभाग के सची बैदनाथ यह अदब के देख्सता में कमिटी गठित की गई गठित की है इसमें माधमिक और प्रात्मिक सिक्षा के निदेशक सदस से हैं ये दोनों निदेशक भी अब नए आ गए हैं कमीटी की कई बार बैठक हो चुकी है इसमें उक्त दोनों मामलों को लेकर नीती का एक प्रारूप तयार कर लिया गया है अभी संसोधन पर मंथन चल रहा है यही वज़ा है कि अ उदार नीती तयार की जा रही है इस सम्मंद में विभागिये पदाधिकारी बताते हैं कि एक बार नए सीरे से अस्थान अंतरक नीती को अंतिरूप देने पर तेजी से कारवाई शुरू हुई है इसके बाद विभागिये पर मुख और मंत्री के अनुमोदन के बाद नीत पर कैबिनेट सुक्रिती ली जाएगी इसके बाद ही नीती के आधार पर सिक्षकों का पदस्थापन और रस्थान अंतरन होगा साथ ही अनुकंपा पर मिरित सिक्षकों के निकती का रास्था भी साफ होगा तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं इसका मुख हेड्लाइन क है धाई महीने में भी निर्ने पर नहीं पहुंच सकी नीती वनाने वाली कमेटी 15 दिनों में ही कमेटी को रिपोर्ट सोपने का मिला था टास्क तो अब यहां पर बात आती है बिहार में सक्षमता पास सिक्षकों की जिनकी कॉंसलिंग की परकिरिया अगर बात करिएगा तो पर्थम चलन उसका पूरा हो चुका है और 13 सितंबर तक कॉंसलिंग की परकिरिया हो गई थी और लगभग 35,000 सिक्षक ऐसे थे जिन्होंने अपना कॉंसलिंग नहीं कर वाया और उतना ही आसपस ऐसे सिक्षक है जिनका जो है यहां पर डाउट फूल या फिर यूं कहले कि उनमें कहीं न कहीं कोई न कोई गरबरी देखने को मिला तो उसको यहां पर ध्यान में रखके जितने भी सिक्षक जिनका कौंसलिंग में किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं है उन सभी का जो है यहां पर वी अपने पदस्थापन को लेकर के वेट कर रहे हैं वहीं अगर ब भी और लंबा होता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि जब तक कमीटी रिपोर्ट नहीं बनाएगी तब तक यहां पर सिक्षकों का पदस्थापन और अस्थानंतरन नहीं हो पाएगा वहीं अगर बात करिएगा तो दो जुलाई को जो कमीटी बनी थे उसमें यहां पर उनको कमीटी जो निर्णाय ले रही है सिक्षकों के लिए यह जो निमावली है यह कब तक बन करके तयार होगा इसका कोई अता पता नहीं यह यहां पर आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वापून खबर था जिसको मैंने आप लोगों के बीच सेयर किया